संचार, टेलीफोन, टेलीविजन और इंटरनेट जैसे संचार के अनेकानेक माध्यमों द्वारा पृथ्वी पर संपूर्ण मानव जाति को समीप लाया गया है। इस बात में कोई आश्चर्य नहीं कि अब विश्व एक सिकुड़ता हुआ विश्व है। संचार संदेश भेजकर एक दूसरे के साथ अंतरक्रिया करना है। व्यक्तिगत और सार्वजनिक संदेश ने बड़े पैमाने पर समाज तक पहुँचने में सहायता की है। संचार कबूतरों के माध्यम से संदेश भेजने, डाकिये के माध्यम से डाक भेजने के समय से लेकर आधुनिक माध्यमों तक विकसित हुआ है। इस प्रकार हमारे चारों ओर का पर्यावरण बदल रहा है। संचार का उपयोग मनोरंजन करने, सूचना देने और शिक्षित करने के लिए किया जाता है। ऐसा सेल्युलर या स्मार्टफोनों और कंप्यूटरों का उपयोग कर इंटरनेट पर संदेश और इलेक्ट्रॉनिक मेल या ईमेल भेजकर व्यक्तिगत आधार पर किया जा सकता है। ऐसा बेतार संचार के माध्यम से होता है। इसका उपयोग टिकट, होटल के कमरे इत्यादि की बुकिंग जैसी सार्वजनिक सेवाओं का उपयोग करने के लिए भी किया जाता है। यहाँ तक कि आप किसी भी आपातकाल में अपने फोन का उपयोग करके अपने डॉक्टर को फोन करके या संदेश भेजकर सूचित कर सकते हैं। सार्वजनिक संचार जनसंचार माध्यमों अर्थात समाचार पत्रों, रेडियो या टेलीविजन से भी हो सकता है। शारीरिक रूप से बड़ी सभाओं को संबोधित करने के लिए सार्वजनिक संदेश प्रणालियों का उपयोग किया जाता है। आजकल बेतार तकनीक या सैटेलाइट संचार का उपयोग करके ब्रॉडकास्ट या पॉडकास्ट के माध्यम से वीडियो या टेलीकॉन्फ्रेंसिंग होती है। इससे लोगों के विशाल जनसमूह को जल्दी से जुड़ने में सहायता मिलती है और लागत और श्रम बचता है।